मैं तुछे खा जाऊंगी हमारी चाची चुडेल है चाची चुडेल है हमारी चाची चुडेल है मेरी पतनी कहा है कुछ देर पहले आज मैं इस बिट्टु को छोड़ूंगा नहीं, बहुत परिशान कर दिया है इसने, पापा, मारना मत, आई, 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 मारना मत, पीछे मुड, पीछे मुड, मुड, हाँ, हाँ, येलो, वाई, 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 हलके से मारना, हलके से, आई, आई, हलके से, पूरी ता मेरा पैर तोड़ दिया, पागल हो गए हो क्या, मेरा पैर तोड़ दिया, भाग गया, चौप, ये भी भाग गया, घर आने दे इन दोनु को, आज मैं इनके हाथ पैर तोड़ूँगा, परेसाल कर दिया है इन दोनुने, भाईया भावी नमस्ते, छोटू, तू, भाईया, मै एह मैने आज ही शादी की, हमको आशिरुवात दो, कितनी अच्छी जोडी है, यह हमारी भावी, भावी को नमस्ते बोलो, नमस्ते भावी, नमस्ते नमस्ते, और ये है मेरे बड़े भाहिया नमस्ते सदा सुखी रहो बिट्टू और बबलू कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं भावी बच्चे कहा हैं बिट्टू और बबलू बाहर खेलने गए हैं अभी बुलाती हूँ बिट्टू, ए बिट्टू बबलू, ए बबलू तुम्हारे चाचाए हैं, कहा हो भावी जी नमस्कार मैंने बिट्टू और बबलू को पीछे महले में जो पुराना घर है डराओना भूतिया उस घर में जाते देखा वहाँ एक चुडेल रहती है जो भी उस घर में जाता है वापस नहीं आता वो चुडेल उनको मार के खा जाती है सुनते हो बिट्टू और बबलू पीछे महले में जो डराओना घर है सुनसान, भूतिया जहाँ चुडेल रहती है वहाँ चले गए हैं उनको बचा लो आज फिर चले गए हैं पागल कर दिया है इन दोनोंने वो चुडेल मेरा बच्चो को खा जाएगी खड़े क्या हो, रो कौन को हाँ हाँ जा रहा हूँ यारुको, मैं भी आ रहा हूँ चल पत्नी हाँ हाँ, चलो मैं भी आ रही हूँ थक गया बहुत थक गया लगता है मुझे बुडापा आ गया है चरा हैंड पम्प चला पानी पीता हूँ प्यास लग गई है हाँ हाँ भाई पानी नहीं आ रहा है कैसा हैंड पम्प है ये और तेरी तो मेरा पैर ओ मम्मी ओ पापा ए बिट्टू, घर चल मम्मी पापा आ गए हैं भागो बिट्टू देख तेरे चाचा आए हैं चाचा? बिट्टू कैसा है? मैं ठीक हूँ बहुत अच्छा हूँ तेरे चाचा के आज ही शादी हुई है ये तेरी चाची कितनी अच्छी चाची है कितनी अच्छी चाची है चाची नमस्ते, मैं बिट्टू मैं बहुत अच्छा हूँ, है ना पापा अबे चुप, हट चलो, सब लोग घर चलो हाँ, घर चलो, चलो चाची ये घर किसका है? ये सौ साल पुराना घर है इस घर के अंदर चुडेल रहती है जो भी इस घर के अंदर जाता है चुडेल उसको मार के खा जाती है इतने पड़े लिखे होकर अनपड जैसी बाते करते हो मैंने तो आस तक कभी नहीं देखी चुडेल अरे इस घर में चुडेल है अरे डरो मत, चुडेल नहीं होगी मैं देख के आती हूँ कितना पुराना घर है यहाँ एक औरत सोई है अरे यह चुडेल है बाहर चलो चुडेल नहीं है यह कोई गरीब औरत लग रही है यह तो सचमुच चुडेल है भाई साहब मुझे बचा लो आ गए दो इंसान मैं अब इनको खाऊंगी चुडेल हमको छोड़ दे छोड़ दू? कैसे छोड़ दू? चुडेल मुझे छोड़ दे मेरी आज ही शादी हुई है मुझे छोड़ दे तेरी आज ही शादी हुई है अब मैं अपना रूप बदलकर तेरा रूप रखूंगी फिर तेरे घर जाकर तेरे पती को अपना पती बनाऊंगी अपना रूप बदलकर इसका रूप रखती हुई तो अपना रूप बदलकर इसका रूप रख चल इनके घर जाकर आते हैं वापस आकर इनके टुकडे टुकडे बनाकर खाएंगे बहुत देर लगा दी आने में मैं डर गई थी मेरी पत्नी आ गई तू मैं भी बहुत डर गया था चलो चलो यहां से चलो घर चलो हाँ चलो मेरी चाची मेरी चाची कितनी अच्छी चाची आज मैं चाची के साथ सोंगा हर पहुंचते पहुंचते बहुत रात हो गई है हमें नीद आ रही है भाबी जी हम सो जाते हैं चाचा को सोने की बहुत जल्दी हो रही है क्या बात चाचा क्या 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 समझ गया समझ गया है ना पागल है देवर जी इस कमरे में सो जाओ अराम से सो जाओ हाँ हाँ चल पतनी सो जाते हैं कितनी अच्छी जोड़ी है दोनू की जाओ जाओ सो जाओ मम्मी मैं भी चाची के साथ सोँगा क्या चाची चाची सो जा मैं भी चाची के साथ सोँगा कितनी अच्छी है चाची मैं भी चाची के साथ सोगा देवर जी बच्चा ही तो है सुलालो अपने साथ में है ये बच्चा पता है कैसा बच्चा है चल हमारे साथ सोगा चल चल मैं चाची के साथ सोगा मजाएगा चलो चाची चलो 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 आपको क्या हुआ जब से उस चुडेल के घर से आये हो, कुछ बात नहीं कर रहे हो मुझे नीद आ रही है, मैं सो रही हूँ खड़ी क्या हो, तुम भी सो जाओ चाची, कोई कहानी सुनाओ, भूत वाली भूत वाली कहानी सुनने में मज़ा आता है बहुत मज़ा आता है चाचा, तुम भी सुनना चाची, सुनाओ, सुनाओ क्या कहानी सुना, सोजा उठा के बाहर फैक दूँगा, कहानी सुना सो गया, सो गया मेरी पत्मी, मेरी दुलहन, मैं कैसा हूँ आप बहुत अच्छी हो चाचा, आप से अच्छी चाची है तु अभी तक सोया नहीं सोजा, वरना उठा के बाहर फैक दूँगा सोजा, हाँ, सोजाता हूँ आपको जो करना है करो, करो, मरो जो करना है करो का क्या मतलब है बिट्टू, ए बिट्टू बिट्टू, ए बिट्टू लगता है सच में सो गया मेरी पतनी मैं बचपन से सोचता था जब मैं बड़ा हो जाओंगा मेरी शादी एक सुन्दर लड़की से हो आज मेरा सपना पूरा हो गया I love you I love you पतनी I love you अरे चाचा, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा न, मैं भी चाची जैसी सुन्दर लड़की से शादी करूंगा तेरी शादी एक चुडेल से होगी, सो नहीं सकता हाँ, मैं चुडेल से शादी कर लूँगा, मुझे चुडेल अच्छी लगती है चुडेल से शादी करेगा चुडेल के दाथ कितने लंबे होते हैं मुह से बाहर निकले रहते हैं कितने गंदी होती है चुडेल अगर मेरे सामने आ जाए मैं उसके मुह में थूख दूँगा अक थूख थूख तू चुडेल के मुह में थूखेगा तो चुडेल के मुह में थुकेगा मैं तुझे खा जाऊंगी हमारी चाची चुडेल है मेरी पत्नी कहा है तेरी पत्नी मेरे घर में है और मैं तेरे घर में मैं रूप बदलकर तेरी पत्नी बनकर तेरे घर में आई थी तुम सबके टुकडे टुकडे बना कर खाऊंगी चुडेल हम को छोड़ दे मेरी पत्नी को वापस कर दे इस वीडियो का अगला भाग जरूर देखें वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें